एक ब्रिख्ष को काटने के लिए कुलहाडी की लगभग सौ मार लगती है हाँ अन्तिम प्रहार उसे अवश्य गिरा देता है तो क्या पहला प्रहार निश्फल हो गया नहीं पहले प्रहार ने चिन्न बनाया और दूसरे प्रहार ने उसे और गहरा कर दिया और इसी प्रकार हर प्रहार उस व्रिख्ष के तने को इतना दुर्बल बना देता है कि अन्तिम प्रहार व्रिख्ष को धराशाई कर जाए इसलिए यदि आपका पहला प्रहार असफल हो जाए तो स्वयम को असफल मत समझो प्रहार करते जा अर्ठान सफलता के लिए भल की कामना ना करे हमें अपना कर्म करते रहना चाहिए स्वयर्ण को भी कुंदन बनने के लिए ताप सहना होता है तीरे को भी चमक पाने के लिए सांग पर स्वयम को घिसना पड़ता है इसलिए यदि सफलता की चमक चाहिए तो परिश्रम करना पड़ेगा और कट्नाईयों का दाप सहना होगा